दोस्तों DR Education के इस Official YouTube Channel पे आप सभी का स्वागत है देखी दोस्तों SSC की जो selection post होती है जिसमें phase 11 की जो भरती है उसके लिए exam अभी कुछ दिन पहले ही करवाया गया था आप सभी के जो documents हैं security के लिए मंगवाए थे जिसमें ER 162.23 जो post category नंबर था उसकी जो primary scrutiny status की एक list है वो इन्होंने जारी कर दी है मैं बात कर रहा हूँ Eastern region की list की मैं Northern region की जो list है जिसमें आपकी MES की 1070 vacancies के लिए vacancies आई थी ssc.org यानी Eastern region यानी जिसका headquarters कोलकता में उसकी मैंने official website open कर रखे है आज की date में अभी कुछ दिर पहले ये update है वो website पे जारी किया गया है देख भी सकते हैं लिखा हुए कि primary security status for post category number ER 162 phase 11 2023 selection post तो इसको जैसे आप download करेंगे हाला कि ये telegram channel पर मैं डाल दूँगा आप वहां से जाकर के अपना status है वो चेक कर सकते हैं अगर आप इस post category से belong करते हैं तो यहां पर देखे मैंने download कर लिया है already तो इसमें साफ साफ लिखा हुए subject में कि कि किस परकार की लिस्ट है किस परकार का ये notice है तो इसमें बताया हुए कि प्रेमिलरी स्क्यूटनी स्टेटस ऑफ candidates in respect of recruitment to seven जो vacancies जारी हुई थी किसके अंदर तो यह motor driver ordinary grade की vacancies थी जूलोजिकल सर्वी ओफ इंडिया ministry of environment forest and climate change के अंदर साथ vacancies थी अलग-अलग categories के साब से आप देख सकते हैं किन भी candidates ने अपने documents भेजे या नहीं भेजे या फिर वो किस तरीके से disqualify हुए है reject हुए है वो सारी चीज़े यहां पर बताई हुई है तो सबसे पहले यहां पर आप देख सकते हैं अगर मैं बात करूँ कि preliminary scrutiny status of candidates for the post of post category नंबर है तो शायद यहां पर mistake हुई है क्योंकि यहां पर post category नंबर था 162 162 की जगा 161 हिनों ने लिख दिया है तो कहीं न कहीं mistake हुई है अगर मैं यहां पर बात करूँ सबसे पहले generate की तो इसका जो security status है वो rejected माना गया है क्यों क्योंकि इसने document अपने submit नहीं करे दूसरा जो generate है not eligible माना गया है क्यों neither driving license for LMV nor experience certificate submitted यानि नहीं इसने अपना LMV license और नहीं experience certificate submitted किया इस वज़े से note eligible माना गया है इसको अब मैं थोड़ी सी बात कर लेता हूँ कि और कौन कौन से reasons है जिसमें एक सबसे बड़ा reason था आपका कि यहां पर आप 12 नंबर वाले candidate को देखिए candidate का जो नाम है वो 37 कुमार है OBC category का बंदा है note eligible माना गया है क्योंकि इसने अपनी experience की detail mention नहीं करी experience detailed note provided in the online application form भरते समय जब इसने online application form भरा उस time पे इसने अपने experience की जो details है वो fill नहीं करी और ये बहुत सारे candidates का doubt उस समय भी आया था और उस समय मैंने यहीं बोला था भाई अगर आपने online form भरने के दोरान अपनी experience की details fill नहीं करी तो वो user department पे depend करेगा even आपका हो सकता है कि जो candidature or reject माना जाए आप note eligible की category में आएंगे मैंने पुराना एक example दे करके भी आप सभी को बताया था वहीं same condition यहाँ पे भी apply हुई है यानि उनको note eligible की category में जो है वो डाल दिया है और जो candidates जिनके सब कुछ clear है जिन्होंने submit करवा दिया अपने documents अच्छे तरीके से कोई भी discrepancy या विसंगती नहीं पाई गई है उनको eligible माना गया है वो आप देख सकते हैं अपने अपने roll number wise नाम wise अपने category के हिसाब से सारी चीज़ें इसमें चेक का सकते हैं यह 112 में candidates की राउनलोड कर सकते हैं ssc.org की website है ठीक है बाकी एक चीज़ और बता देता हूं जो mes की vacancies थी 1070 वह vacancies northern reason के अंदर आई थी तो जितनी probability है वो आपकी ssc.nr.nic.in की website पे जारी होगी यहाँ पे जो what's new वाला section है इसके अंदर phase 11 के नाम से अलग से आपकी list हो जारी होगी ठीक ह तो जैसे ही कोई update आएगा तो इसी website पे आप चेक करना बाकी ssc की official website तो आप सभी को बताईए जैसे ही कोई update आएगी तो मैं आप सभी को जैसे इस वीडियो के बारे में बताया है वैसे मैं आगे भी आपको जो भी latest update होंगी वो आप सभी के साथ में share कर दूँगा ठीक है तो अगर आप इस channel पर पहले बार visit कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें आगे कि जितने भी notifications या वीडियो या फिर update पाने के लिए और अगर मानलो कोई doubt आपका create हो रख है तो आप comment section में लिख देना जितना possible होगा मैं आपके जो reply हो देने की पूरी-पूरी कोशिस करूँगा ठीके दोस्तों चलिए मिलते हैं next वीडियो में thank you so much